दोस्तो स्वागत है आपका इस चैनल में जहां हम आपको देश दुनिया से जुड़े रहसे और ग्यान बिग्यान पर आधारित तत्यों पर वीडियो लेकर आते हैं इस वीडियो में हम आपको ऐसी ही रोचक जानकारी लेकर आये हैं अक्सर सुना होगा कि लोग किसी कुंड में नहाने जाते हैं या फिर किसी कुंड में नहाते हैं लेकिन क्या आपने सुना है कि लोग दूर दूर से कीचड में नहाने आते हैं शायद नहीं लेकिन अजरबेजान का गौबुस्तान नेशनल पार्क यूनिस्को की विश्व धरोवरों में सामिल है यहां करीब 20 जौलमों की कुंड हैं इनमें नहाना सेहत के लिए काफी फाइदे मन्द बताया जाता है अजरबेजान के गौबुस्तान नेशनल पार्क के कुंडों में इसनान करने के लिए हर साल दुनिया भर से हजारों सहलानी आते हैं अजरवेजान की गिंती उन देशों में होती है जहां बड़े कुंड हैं गौबस्तान में करीब 20 साल बाद कीचर से भरा ज्वाला मुखी सक्रिय होता है इस दोरान कीचर काफी दूर दूर तक फैल जाता है कई लोगों को लगता है कि कीचर से भरे इन कुंडों में इसनान करने से सांस और तुचा की बीमारियों से राहत मिलती है मानब बिग्यानियों का अनुमान है कि कीचर के इन कुंडों को हजारों साल पहले इनसान ने फोजा और इनका इस्तमाल करना शुरू किया जुआलमंखी गतिविदियों से बनने वाले इन कुंडों में गरम कीचड होता है लोगों को चेतावी दी जाती है कि वह तापमान चेक करने के बाद ही कुंड में जाए इन कुंडों के जरिये बहने वाला कीचड देर सबेर मिट्टी के देर में तबदिल हो जाता है इस्थानिय लोग उस मिट्टी का भी हिलाज के लिए इस्तमाल करते हैं दोस्तो यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो दोस्तों को भी शियर करें अगर आपने अभी तक इस चैनल को सबिस्क्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिये सबिस्क्राइब बटन को दबा कर इस चैनल को अभी सबिस्क्राइब कर लें यह बिलकुल फिरी है जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिपिकेशन आपको मिल सके तो मिलते हैं अगले वीडियो में